आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत मज़ेदार यमियस्ट मुर्ग चने इसके लिए मैंने रख दिया है पैन चुले के ऊपर आप हम इसमें डालेंगे तू टेबल स्पून कुकिंग और इससे जादा मैं डालती नहीं हूं क्योंकि मुझे जादा ओयल वाली चीज़ें पहाल नहीं हैं यह बिलकुल मेरी अपनी इजाद करदा रेसिपी है ठीक है तो मैंने वन केजी जो चिकन है इसको अच्छी तरह से वाश कर लिया था इसके पीसिज अपनी मर्जी के मताबिक कर लिया थे और मेरे पास है एक जाना वो टेन है चलों का से यह जी तो अब मैं इसके ले डानूंगी जीरा यह मेरी अपनी इजाद से दर अच्छी थिया लेकिन टेस्ट लिया वह गरेंटी थिया बहुत मर्जी मर्जी बनती थिया अब इस खोलकों के तेर में मैं डालें गी सिचंग जाना नहीं जारा गर्मी बहुत है नो सेरिया में इस ताइंग है कि मैंने ले लिया है अब इसके साथ मैं इसके साथ मैं एकिन को से कंगी बहुत होब चली जाती है इस लोगों को बड़ा मस्ला बता है इसमें आप है में लोगों मिशे हूं तो अगर मैं चांओं को इसमें सोडा सा इलाइची पाउडर बीडाल दो लेकिन मुझे नहीं यह जो है चिकन यह अपना रंग बदलने लग चिता चिता होने लग यह जैसा कि मैंने बताया था चिकन यह वाइट होना शुरू हो जाएगा अब इस टाइम जब भी मैं चिकन बतन इस तरह की कोई चीज बना रही होना उस टाइम मैं फीट टाइम परदा समदर का पेस्टा सब इसमें बिल्कु यह परफेक्ट ताइम है कि हम रसनादर का पेस्टा लें कि मैंने वन टेबल स्टून जैना यह भरके रसनादर का पेस्टा आप दीए अगर खानों में मुसाले जादा भी हो जाएं तो इसका टेस्टी गिली खराब था हो जाता है इसलिए जो भी चीज दालें मैयर करके डालें रेसिपी नोज़ कर लें अगली दफा के लिए कि अगली दफा के लिए कि अगर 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 आप कट्स लगाते है ना तो अंदर तक से निशाला जाता है इसका फिकन जैव अंदर से बिल्कुल भी बॉबल की तरह नहीं होता यह अवर हो आपते हैं पौल के माहिशंयी परमा से लोला ने वस्कूंबाद अंधा अगर अगला जल से आटा जैना अगला इस टेल में में हॢई पर अगर आप देखे नैस्टे में गेशिखन टेLLी यह उन इस एक परन ब्रावन हाईं है यह देख सेक्टर है लाइट ब्राउन का है तो फाइनली मेरा स्टैंड आ गया है अब फ्रेंज यह थोड़ा बड़ा नगर आ रहा होगा आपको बिलिख दिखाए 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 वो भी नगर आ रहा है और इंशाला इंशाला मंदे को मेरा माईटी आगा हो पर देखाए अब इस ताइम पर गना वो मैंने फ्लेम बिल्कुल बन कर देना है और इस चिकन को इसके और के साथ ही मैंने इस बाउल में निकालना अब मैं आपको दिखाती हूं किस तरह से चिकन को जो जोना हल्का से ठंड़ा उने थें पांच मिनट बस तो अब मैं यह मस अच्छे से जाना लगा दोगी तकरीबर रहाँ एक तुम मेरे ना ना कालने का जो मकसद था यह था कि ऑल गरे अच्छे नहीं है तो था है जाना मिला ना निकालने के तुम के दमारे के अच्छे से आज़ा है अधुनि और अदे ना नहीं होगा दोड़ा लें ऑखिएगों मसाला लगाने के बाद बास इसको अब हमने साइड प्राफ कोने हम अपने चनों की तरफ आते हैं लगी कडाही जो हम पहले यूज काटर थे इसके नीचे फिर से आप यजा दी बैट किया हो लगाने में मास्टर होती है ऐसे भी अब हमने इसके अदर डाला है दी तू टेबल स्टाइल है तो मैं हमेशे टू टेबल स्पून आज दालते हूं यह कटी हुई लंबी लंबी प्याज यह मैं इसके दर शामिल करेंगी लास्ट वीडियो में जो मैंने प्याज दाली थी इसके मुझे बहुत डाल पड़ी थी मैं मैंने बोला के वेटे यह किस तरह प्यास क अब भूलताई आई उस स्टाइस लासिए अनियों चाटेशे अंज है कि दाल भूग प्यास अगर आपको ऑन चैसे न infused कासा चाहिए थाए है। छोंज तो बरीव-बरीठ काटने के वह से जल्रीrá मिल जाता है अब अगर आथ जाते हैं कि आपके प्वलेख विनले दिलेक्ति भांव की प्राउन सा तो आप इसको उतने ही प्यास ब्राउन करें अब इस ताइम पर में नमग दालेμεं त्रीजूण नमग दाले नियुक्त के सान्भ नमग डाले, सान लगा है एक चिकन क क्याते ग permettre अगर प्राइब नमग दिए 20 जोटेएकाई इसलिए रहाँ उन बिद नमग दाले कि अग कि नो कि फ़ीं प्रीष दाले जाएगा जादा होगा तो मस्दा गर्श लिए इस लगा नियुंगीड है अब ताइम है जी मैं इस लगाने का लगाने का नहीं दालने का तो मैंने तकरीबन एक टी स्पून जाना हूँ मैं इस टाली है इससे पदर के मेरे ची गुसा करें मैं इसके अंदर डाल दूंगे पाने आहा है यह तो लग रहा है कि मेरे इस लग गई है जैसे कि मैंने आपको गताया था कि मुझे जहाई डार्थ कलर चाहिए चैनों का तो आप देख सकते हैं मेरे प्यारों ने डार्थ कलर छोड़ा है तो अभी इंशादला चैनों और कलर भी सुपरा सहोगा मज़े दार्थ इस ताइम पर मुझे दालेंगे चैनों का तो आप द अशाद जल्गोण पर चैने मेरे रीकी हिस्ताइम डाल देंगे करे सब्सक्राइब कर दों कि अफेट बहुनी जो बहुनी जो बहुनी जो फांऄ तो मेरे गवाले ओड़ने होगे मैं इसका थाइम पर न चने मेरे कि दाल देंगी रीचने का चल्णाम में भीनात मत्रों का आपके लिए अपिर मैं इसको पांच में तो लिए ना अच्छे से भूंगे यह जो हमारा मैंने ने टीब सी करने इसको नाट कर लिया अच्छा पान में एक अब और अब अब आपको अब इसमा अब एक अब जाए पानी डाला है जतना सामेशोरबा चाहिए मुझे ज्यादा नहीं चाहिए इसले में ज्यादा नहीं दाला है अब हम इसको पांच-जास मिनट के लिए जाना पकने देंगे अच्छे से यह पक रहा है तब तब हम अपना धनिया काड लेते हैं यह डाल दिया था और यह मज़दार से चने जाए यह हमारे त्यार हो के हैं और इतनी प्यारी लुक का रही है मुझ चैनो की तो थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजे शेयर कीजे और सब्सक्राइब कीजे मिलते हैं आप को नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़दार सी रेसिपी के साथ तब तक के लिए लाफिज